Hello friends and all students of LNMU degree part two. Friends, मैं हूं आपका सर मिस्टर डी कुमार। सबसे पहले स्वागत करता हूं आप सभी का SSP Education Center के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, इस वीडियो में LNMU Degree Part 2 के वैसे स्टूडेंट्स जिनके आरबी हिंदी अर्थात 100 मार्क्स के हिंदी का एग्जाम 9 दिसंबर 2020 को हुआ है, उन सभी के लिए उनके एग्जाम में जितने भी ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे गए हैं उसका आंसर की इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। मैं आपको जानकारी दे दूँ, इससे पहले मैंने आपको एक वीडियो प्रोवाइड करवा दिया हूं आंसर की का, जिसमें 1 से लेकर 50 तक जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं उसका उत्तर बता दिया हूं। फिलहाल इस वीडियो में 51 से लेकर 100 तक के ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का उत्तर बताने जा रहा हूं। तो अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इसी प्रकार हर एक आने वाले सब्जेक्ट का आंसर की अप टू डेट पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके बाद बगल में जो घंटी के निशान दिखेगी उसे दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन करके ज़रूर रखिएगा, ताकि जैसे ही कोई वीडियो यहाँ पे अपलोड की जाएगी उसकी जानकारी आपको अप टू डेट मिल जाएगी। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको क्वेश्चन का आंसर बताता हूँ। तो जैसा कि मैंने आपको 50 नंबर क्वेश्चन बताया था कि राजभाषा नियम कब बनाया गया, तो ये आपको 1976 में बनाया गया है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर मैंने बता दिया था। अब आगे बात करते हैं 51 नंबर क्वेश्चन से। तो 51 नंबर क्वेश्चन है कि देश में हिंदी दिवस कब मनाया जाता है। तो देश में हिंदी दिवस जो मनाया जाता है 14 सितंबर को। जो भारत में मनाया जाता है वो 14 सितंबर को, और जो जो विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है वो 10 जनवरी को, आप सभी को बता दिया गया था। उसके बाद 52 नंबर क्वेश्चन है कि ड्राफ्टिंग का अर्थ है। देखिए ज़्यादातर क्वेश्चन आपके वर्ड मीनिंग से पूछे गए हैं। तो ड्राफ्टिंग का अर्थ पूछा गया है, तो ड्राफ्टिंग का जो अर्थ होता है वो आपका होता है प्रारूपण। प्रारूपण ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। देखिए जो भी मैं आपको आंसर बता रहा हूँ वो 100% करेक्ट है, उसमें कोई भी जो है कन्फ्यूजन की स्थिति नहीं है। हर एक क्वेश्चन संशोधित करने के बाद ही आपको उस, उसका उत्तर बताया जा रहा है। तो 52 का आंसर हो जाएगा बी, प्रारूपण। ड्राफ्टिंग का जो अर्थ होता है वो प्रारूपण होता है। उसके बाद आगे देख सकते हैं 53 नंबर क्वेश्चन जो है, 53 नंबर क्वेश्चन है कि नोटिंग का अर्थ है। तो नोटिंग का जो अर्थ होता है वो आपका होता है टिप्पण। टिप्पण ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 54 नंबर क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सरकारी पत्र है। तो देखिए एक होता है आवेदन पत्र जो आम लोगों के द्वारा, आम जनताओं के द्वारा सरकार को सौंपा जाता है, या किसी पदाधिकारी को किसी पदाधिकारी को आप पत्र लिखते हैं उसको आवेदन पत्र कहते हैं। लेकिन सरकारी जो पत्र होते हैं जो सरकार के कोई पदाधिकारी जारी करते हैं किसी भी अलग पदाधिकारी के लिए, तो उनको कहते हैं स्मार पत्र। स्मार पत्र। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि सरकारी पत्र के बारे में ये जिक्र किया गया है, तो ये सी हो जाएगा। बाकी आवेदन पत्र तो आप निजी जो प्राइवेट होता है एवं गवर्नमेंट दोनों में यूज होता है। फिर 55 नंबर क्वेश्चन है कि टिप्पण की भाषा कैसी होनी चाहिए। तो टिप्पण की भाषा जो होनी चाहिए वो बिल्कुल स्पष्ट, जिसको सुस्पष्ट कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 56 नंबर क्वेश्चन है कि संक्षेपण मूल अनुच्छेद के कितने हिस्से के बराबर होता है। तो आपको पता होगा जब भी संक्षेपण आप करते हैं तो कुल जो शब्द दिए गए रहते हैं उसका 1/3 भाग, मतलब उसको 3 से भाग देकर और जो शब्द आता है उसमें आपको लिखना होता है, मतलब 1/3 भाग में लिखना होता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 56 का।
फिर आगे संतावन नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस कब मनाया जाता है? तो इंटरनेशनल जो मातृभाषा दिवस है वो आपको 21 फरवरी को मनाया जाता है। तो संतावन का जो आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा। उसके बाद आगे देख सकते हैं अंठावन नंबर क्वेश्चन कि संविधान के किस अनुच्छेद में संसद में प्रयोग की जाने वाली भाषा के बारे में प्रावधान किया गया है? तो ये जो प्रावधान किया गया है वो आपका अनुच्छेद 120 में, जो संसद में प्रयोग होने वाली भाषा है वो आपका अनुच्छेद 120 में उसको जो है प्रावधान, उसका प्रावधान किया गया है। फिर उनसठ नंबर क्वेश्चन है कि संविधान के किस अनुच्छेद में विधान मंडलों में प्रयुक्त होने वाली भाषा के बारे में प्रावधान किया गया है? मतलब विधान मंडल वहाँ था, आपको संसद में था, यहाँ पे दिया गया है संसद में प्रयोग की जाने वाली, और यहाँ है विधान मंडल में। तो उनसठ का जो आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी होगा, अनुच्छेद 210 में इसका प्रावधान किया गया है। उसके बाद साठ नंबर क्वेश्चन है कि राजभाषा संकल्प संसद में कब पारित हुआ? तो राजभाषा संकल्प संसद में उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में पारित हुआ। तो साठ का आंसर जो है वो बी हो जाएगा। उसके बाद फिर आगे आप इकसठ नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, ऑर्डिनेंस, ऑर्डिनेंस का अर्थ होता है, आप सभी को पता होगा अभी आए दिन ऑर्डिनेंस पारित होता है। जैसे किसान, अभी किसान का जो एक ऑर्डिनेंस पारित किया गया वो है, उसको कहते हैं हिंदी में अध्यादेश। तो ऑर्डिनेंस का मतलब होता है अध्यादेश। तो ऑप्शन नंबर सी इसका इकसठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद बासठ नंबर क्वेश्चन है कि मेमोरेंडम का अर्थ है, तो मेमोरेंडम का जो अर्थ होता है वो आपका ज्ञापन होता है, ज्ञापन। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद फिर आगे तिरसठ नंबर क्वेश्चन है, सर्कुलर का अर्थ है, तो सर्कुलर का अर्थ होता है परिपत्र। सर्कुलर का मतलब जो होता है वो परिपत्र होता है। आगे चौसठ नंबर क्वेश्चन है, रिजॉल्यूशन का अर्थ, तो रिजॉल्यूशन का मतलब होता है संकल्प लेना, रिजॉल्यूशन लेना, संकल्प लेना। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर यहाँ पे आप पैंसठ नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, इंडोर्समेंट का अर्थ है, तो इंडोर्समेंट का अर्थ जो होता है वो होता है पृष्ठांकन, पृष्ठांकन। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए ये इंग्लिश वर्ड मीनिंग है, इसका अर्थ आपको बताना है। फिर है ज्यूरिडिक्शन, तो ज्यूरिडिक्शन का अर्थ होता है क्षेत्राधिकार, क्षेत्राधिकार, क्षेत्र पे जो अधिकार होता है उसको क्षेत्राधिकार कहा जाता है, तो डी हो गया, तो ज्यूरिडिक्शन ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर आंसर हो जाएगा सिक्सटी सिक्स का। फिर सिक्सटी सेवन है एक्ट का अर्थ होता है, तो देखिए एक्ट का अर्थ जो है होता है वो नियम होता है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक्ट का नियम, एक्ट का अर्थ जो हो जाएगा वो नियम हो जाएगा। उसके बाद आगे आप देख सकते हैं, सॉरी दोस्तों यहाँ पे जो मैंने नियम बताया है एक्ट का अर्थ नियम, नियम नहीं, ये रूल का मतलब नियम होता है जो कि आगे आपको दिया गया है। एक्ट का मतलब अधिनियम होता है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जिस प्रकार अगर आपको लॉ रहेगा तो लॉ का मतलब कानून होता है, तो उसी प्रकार रूल का मतलब नियम होता है और एक्ट का मतलब अधिनियम होता है। तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ही सड़सठ का आंसर होगा। फिर अड़सठ नंबर क्वेश्चन है कि चांसलर का अर्थ, तो चांसलर का अर्थ होता है कुलाधिपति। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जिसको आप लोग कुलपति भी कहते हैं, तो कुलाधिपति विश्वविद्यालय के जो सबसे ऊंचे पोस्ट पे रहते हैं उसको कुलाधिपति कहते हैं, तो चांसलर हो जाएगा। तो अड़सठ का आंसर बी हो जाएगा। उसके बाद फिर आगे आप देख सकते हैं अड़सठ के बाद उनहत्तर नंबर क्वेश्चन वाइस चांसलर, तो वाइस चांसलर हो जाएगा आपका उपकुलपति। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी देख रहे हैं, वाइस चांसलर उप कुलपति होता है। जैसे आपको पता ही है, जैसे देखो जैसे चीफ मिनिस्टर होता है और वाइस चीफ मिनिस्टर होता है या तो उस तरह से उप हो जाता है। जैसे प्रेसिडेंट है और वाइस प्रेसिडेंट है तो राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति, तो उप लग जाता है वाइस का मतलब, तो वाइस चांसलर उप कुलपति हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उनहत्तर का। सत्तर नंबर क्वेश्चन है कि रजिस्ट्रार का अर्थ होता है, रजिस्ट्रार का अर्थ जो होता है वो आपका ये कुल सचिव होता है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि प्रॉक्टर का अर्थ है, तो प्रॉक्टर का जो अर्थ होता है वो आपका कुलानुशासक, कुलानुशासक, option number C correct answer हो जाएगा। आगे फिर बहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि प्रोफेसर का अर्थ है, तो प्रोफेसर का अर्थ प्राचार्य होता है, प्राचार्य, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्राचार्य जो पढ़ाते हैं विश्वविद्यालय में उसको प्रोफेसर कहते हैं, प्राचार्य, option number B correct answer हो जाएगा। फिर यहाँ पे तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि प्रिंसिपल का अर्थ है, तो प्रिंसिपल का अर्थ जो होता है वो आपका प्रधानाचार्य होता है, और हेड मास्टर का अर्थ होता है प्रधानाध्यापक, और प्राचार्य आपको बताया ही प्रोफेसर या जिसको टीचर, टीचर का मतलब तो शिक्षक हो जाता है, तो प्रिंसिपल का मतलब होगा प्रधानाचार्य, option number B correct answer हो जाएगा। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन है लेक्चरर, तो लेक्चरर जो मतलब लेक्चर देते हैं किसी भी कॉलेज में जाकर तो उसको व्याख्याता कहते हैं, व्याख्याता, तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लेक्चरर। लेक्चर का मतलब होता है व्याख्यान और लेक्चरर लगा हुआ है तो व्याख्याता जो व्याख्यान करते हैं, तो बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन है सिलेबस, तो सिलेबस का मतलब होता है पाठ्यक्रम, पाठ्यक्रम जिसको आप सिलेबस कहते हैं, तो option number C correct answer हो जाएगा। सेक्शन, तो सेक्शन का मतलब होता है सेक्शन अनुभाग, तो छिहत्तर का जो आंसर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर सेक्शन है ना, तो सेक्शन का मतलब भाग हो जाएगा, भाग, और विभाग डिपार्टमेंट को कहते हैं, तो इस तरह से सेक्शन है तो भाग हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा छिहत्तर का। फिर आगे सतहत्तर नंबर क्वेश्चन आप देख पा रहे हैं यहाँ पे पासपोर्ट का अर्थ, तो पासपोर्ट का अर्थ जो होता है वो आपका पारपत्र होता है, पारपत्र, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर। पासपोर्ट को हिंदी में पारपत्र कहते हैं। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए एक्सपोर्ट है, तो इम्पोर्ट का मतलब आयात होता है, यहाँ एक्सपोर्ट है मतलब निर्यात। अगर कोई भी वस्तु एक जगह से दूसरे जगह जाती है तो उसको एक्सपोर्ट कहते हैं, और दूसरे जगह से मतलब आती है तो उसको इम्पोर्ट कहते हैं। तो इस तरह से एक्सपोर्ट का मतलब निर्यात हो जाएगा। उसके बाद आगे है डायलॉग, तो डायलॉग का मतलब होता है संवाद करना, डायलॉग संवाद, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद अस्सी नंबर क्वेश्चन है मैनेजमेंट मतलब प्रबंधन करना, प्रबंध करना, ऑप्शन नंबर बी अस्सी का करेक्ट आंसर हो जाएगा।
फिर आगे इक्यासी नंबर क्वेश्चन है कि परियोजना का अंग्रेजी रूप है, तो परियोजना का अंग्रेजी रूप प्रोजेक्ट होता है, प्रोजेक्ट तैयार करना मतलब परियोजना तैयार करना। फिर आगे बिरासी नंबर क्वेश्चन है परिपत्र, तो आपको पता ही होगा परिपत्र जो है सर्कुलर को कहते हैं, जो कि पीछे भी आपको इंग्लिश में दिया था, हिंदी में पूछा गया था, अब हिंदी में दिया है इंग्लिश में, तो परिपत्र जो है सर्कुलर को कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसी प्रकार परिवहन, तो परिवहन ट्रांसपोर्ट को कहते हैं, option number C correct answer हो जाएगा। कटौती, कटौती करना मतलब डिडक्शन करना, option number B correct answer हो जाएगा। वरीयता, तो वरीयता का मतलब सीनियरिटी हो गया, सीनियरिटी वरीयता देना, प्राथमिकता देना, तो वरीयता मतलब हो गया सीनियरिटी। उसके बाद आगे फिर पचासी के बाद छियासी नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पे योजना, तो योजना बनाना मतलब प्लान तैयार करना, तो option number B correct answer हो जाएगा योजना का। उसके बाद अधिसूचना को अंग्रेजी में क्या कहते हैं, तो अधिसूचना मतलब नोटिफिकेशन, नोटिस का मतलब होता है सूचना और अधिसूचना है तो notification, option number B correct answer हो जाएगा। अठासी नंबर क्वेश्चन है कि नियम, तो यहाँ पे नियम है जो कि मैंने आपको पहले भी डिस्कस किया था, रूल कहते हैं नियम, लॉ का मतलब कानून, नोटिस का मतलब सूचना, रेगुलेशन का मतलब होता है जो एक रेगुलेट करना, मतलब किसी भी चीज़ के ऊपर रेगुलेट रेगुलेशन देना, उसको चलाने का विधि देना। तो ये हुआ। नवासी नंबर क्वेश्चन है कि प्रपत्र का अंग्रेजी रूप है, तो प्रपत्र का अंग्रेजी रूप, तो प्रपत्र को फॉर्म कहते हैं। जब भी कोई भी आप फॉर्म भरते हैं तो उस पर प्रपत्र लिखा हुआ रहता है, तो option number D correct answer हो जाएगा। नब्बे है अभिलेख, तो अभिलेख जो है यहाँ पे अभिलेख, तो नब्बे का आंसर होगा वो रिकॉर्ड, रिकॉर्ड को ही किसी भी चीज़ को रिकॉर्ड करके रखना, तो मतलब अभिलेख तैयार करके रखना, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा नब्बे का। फिर आगे इक्यानवे नंबर क्वेश्चन है, श्रेष्ठता का अंग्रेजी रूप है, तो देखिए श्रेष्ठता पूछा गया है, श्रेष्ठ श्रेष्ठता का अंग्रेजी रूप जो होता है वो आपका यहाँ पे 91 डिस्टिंक्शन हो जाएगा, ये वाला। जैसे देखिए किसी भी चीज़ में आप कोई भी सब्जेक्ट है उसमें डिस्टिंक्शन मार्क्स उठाते हैं, डी लगा हुआ रहता है, तो वो होता है श्रेष्ठता उसमें प्राप्त करना, प्रतिष्ठा विषय होता है वो, तो श्रेष्ठता का मतलब हुआ distinction, option number B correct answer हो जाएगा। जैसे आपको पता होगा किसी भी सब्जेक्ट में 75 से ज़्यादा मार्क्स आता है तो उस पर डी लगा दिया जाता है, मतलब डिस्टिंक्शन मार्क्स हो गया, मतलब श्रेष्ठता का जो है अंक हो गया। उसके बाद शिष्टमंडल का अंग्रेजी रूप होता है, तो देखिए शिष्टमंडल का अंग्रेजी रूप होता है डेप्यूटेशन, ये डेप्यूटेशन होता है शिष्टमंडल का, जो कि इसमें चारों में से किसी में ये ऑप्शन नहीं है, किसी में नहीं है, तो हमारे अनुसार से तो इसमें तो कोई नहीं होना चाहिए 92 का, आ, क्योंकि ऑप्शन तो इसमें है ही नहीं, डेप्यूटेशन होता है लेकिन डेप्यूटेशन है नहीं, तो इसमें से आप जो भी दीजिएगा आपके अनुसार से वो सही होगा, क्योंकि जब कुछ ऑप्शन ही गलत है तो इसके अकॉर्डिंग आप जो भी देंगे उसको सही माना जाएगा। आगे फिर देखिए तिरानवे नंबर क्वेश्चन है कि श्रेणी का अंग्रेजी रूप, तो ग्रेड होता है, ग्रेड मतलब ए ग्रेड बी ग्रेड, किस श्रेणी में आप हैं, तो ग्रेड उसको कहते हैं, तो option number A correct answer हो जाएगा। चौरानवे नंबर क्वेश्चन है कार्मिक का अंग्रेजी रूप, तो कार्मिक का अंग्रेजी रूप जो होता है Personnel. Option number B correct answer हो जाएगा, P E R S O double N E L, B correct answer हो जाएगा। पंचानवे नंबर क्वेश्चन है कार्यविधि। कार्यविधि का मतलब क्या होता है? प्रोसीजर तैयार करना, एक कार्यविधि किस तरह से करना है वो तैयार करना है, तो पंचानवे का सी हो जाएगा। उसके बाद आगे छियानवे नंबर क्वेश्चन है अभिकर्ता। अभिकर्ता का अंग्रेजी रूप, तो अभिकर्ता को एजेंट कहते हैं अंग्रेजी में। Option number B correct answer हो जाएगा। आदर्श, आदर्श का मतलब आइडियल, आइडियल मैन, आदर्श व्यक्ति, तो option number B correct answer हो जाएगा। अंठानवे नंबर क्वेश्चन है कि प्रतिनियुक्ति का अंग्रेजी रूप है, तो प्रतिनियुक्ति का जो अंग्रेजी रूप होता है वो आपका डेप्यूटेशन होता है, जिसको शिष्टमंडल भी कहते हैं, तो deputation, option number A correct answer हो जाएगा। उसके बाद 99 नंबर संयंत्र तैयार करना, मतलब किसी भी चीज़ के लिए संयंत्र बनाना, मतलब प्लांट करना उसको, तो प्लांट हो जाएगा, option number B correct answer हो जाएगा। और लास्ट में जो है अग्रेशन, हंड्रेड नंबर क्वेश्चन है, अग्रेशन का अंग्रेजी रूप है, तो अग्रेशन का मतलब होता है फॉरवर्ड करना, अग्रेशन करना, तो फॉरवर्ड, ऑप्शन नंबर ए जो है ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आशा करते हैं आप सभी को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको और किसी अन्य सब्जेक्ट का आंसर की चाहिए तो आप उसका जो क्वेश्चन है वो आप पहले कमेंट कीजिए, वहाँ पे मैं आपको नंबर प्रोवाइड करवाऊंगा, वहाँ आप जो है मेरे व्हाट्सएप नंबर पे भेज सकते हैं, मैं उसका आंसर की तैयार करके आप लोगों को प्रोवाइड करवा दूंगा। तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करके जरूर रखिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में नए क्वेश्चन के आंसर के साथ, तब तक लेते हैं अलविदा। जय हिंद, जय Bharat। Thank you, thank you so much.